दोस्तों बॉलिवोड एक्टर शारूख खान की फिल्म पठान इस वक्ट बॉक्स ऑफिस पर धुवा धार कमाई कर रही है और दिन बाद इन बड़ी संक्या में लोगों को सीनिमा घर की तरफ खीच रही है दोस्तों फिल्म रिलीज होने से पहले पठान मुवी जो इतनी विवादों में घिरी हुई थी उससे देखकर ये बिल्कुल भी उम्मीद नहीं की जा सकती थी कि पठान मुवी इतना अच्छा कलेक्शन करेगी लेकिन अब पठान मुवी को देखते में लगता है ये 200 करोड का आकड़ा पार कर लिया था पठान मुवी शारूख खान के 30 साल के केरियर की सबसे जादा कलेक्शन करने वाली फिल्म है दोस्तों आज पठान मुवी का सिनिमा घरों में आठवा दिन है और अभी तक फिल्म ने घरेलू और विदेशी बॉक्स ओफिस पर कितना कल बपसी की थी और जिस धर दाओ तरीके से पठान मुवी का Premiere प्रुरे में इसे 9000 से जूवियदेश से स्क्रीके से पब्लिश्ची की गई है और लोगों में तरीके से फिल्म बस बना हुआ था तों नहीं अच्छे तरीके इसे फिल्म ने औपनिंग दोस्तों आपक क्टिन क करोड का कलेक्शन किया और वर्षीज से सिफ साथ दिनों में फूर्टी नाइन करोड का गुल आक्ड़ को भी क्रॉस कर लिया और इतना ही नहीं शारू खान की पठान मूवी ने कलेक्शन के मामले में सल्मान खान की बजरंगी भाईजान को भी पीछे छोड़ दिया है और साथ ही साथ कई बड़ी फिल्मों को मात देने में काम्याब हो गई है और आज अपने रिलीस के आठवे दिन भी 18 से 20 करोड़ का कलेक्शन करती दिखाई दे रही है तो दोस्तों आपको क्या लगता है पठान फिल्म एक हजार करोड़ के आकड़े को क्रॉस कर पाएगी या नहीं हमें कर्मिन बोक्स में ज़रूर बता